परिवार में हम कैसे क्या प्रैक्टिस कर रहे हैं? परिवार में हम अपने बच्चों को नियंतृत करने के लिए या एक दूसरे को नियंतृत करने के लिए पति-पत्नी में या हम पर कोई नियंतृत कर रहा है परिवार में तो कितने टूल्स उपयोग कर रहे हैं? बहे प्रलोबन आस्था, परिवार में हम तीनों यूज करना है, बहे प्रलोबन आस्था, कैसे, एक्जम्पल देके थोड़ी बात कर सकते हैं, बच्चा नहीं मालने तो लास्ट में बोलते हैं, देख परिवार के इजद की ख्याल, इसके सिवार मर्पस कहने के लिए कुछ है यह हमारा अंतिम हतियार है, देख परिवार के इजद का ख्याल, परिवार के इजद का ख्याल रखना, यह क्या चीज है, आस्था का प्रियोग है, ट्वेल्थ में इतने मांक साने से गाड़ी दिलाउंगा, और शाम को पपा को बता दूने, पपा नहुए गबबर सिंग हो कितना स्टाइल बदला है, हमको अपने बच्पन में कुछ मांगना होता था, तो बहुत मम्मी को बताना होता था, फिर मम्मी पापा का मूर देखके अच्छे महूरत में पापा को बात रखती थी, उधर से प्रस्ताव टर्न डाउन हो इसकता है, तो उसमें को रेस्टेंस क कि बात नहीं थी, फिर दुबारा रखा जाएगा, अभी कैसा है, बच्चा खाना खाते खाते बोलता है, पापा जड़ा पाने ले आना, तो अपने बच्पन में हम आग्याकारी बेटे थे, अभी हम आग्याकारी बाप, यह अच्छी सितिया है, इसमें कुछ खराब हो गय जब बहुत अच्छी सितियां हैं, एक वो परंपरा थी जब बोले, भैविन होई ना पृत, सुना हैं ना सभी लोगों ने, यह व्यवस्था का सूत्र है, कि साशन का सूत्र है, यह साशन का सूत्र है, तो पहले परिवार में भी यही माना गया, कि साशन पूर्वक सब कु को मारेंगे नहीं परिवार तो दूर की बात है पहले टीचर जाके पैरेंट्स जाके टीचर को बोल के आते थे कि इसको अच्छे से पिटना तो लगता था कि पिटने से बच्चा ठीक होता है अभी ऐसा है अभी काफे चीजें बदली है इसका मतलब यह हुआ कि पिछले 30 साल में 40 साल में हम जैसा आदमी के साथ जिये हमारे जो निशकर्स थे वो गलत साबित हुए इसलिए बच्चों के साथ हम फ्रेंडली हो गए इसलिए हम कुछ आगे चीजें पुछ करने का प्रयास कर रहे हैं तो बह प्रलोबन आस्था रहे नहीं चला प्रलोबन काम नहीं चल नहीं हो रहे हैं